Welcome back to the J P vlogs public. तो ये ये वाला vlog alibaug के alibaug trip का तीसरा vlog है और ये तीसरे vlog में मैं जा रहा हूँ और मेरे दोस्त जा रहे हैं revdanda किले पर। revdanda किला बहुत फेमस प्लेस है alibaug का, तो वहाँ पे जाएंगे, एक्सप्लोर करेंगे। vlog में मैं आपको भी दिखाऊंगा किले पे क्या क्या मतलब एक्सप्लोर करने के जैसा है, क्या कुछ है। तो vlog में बने रहिए, पूरा एंड तक देखना। और चलो आगे बढ़ते हैं, बाकी का बात बाद में करेंगे। है यहाँ से अंदर जाने का है, तो चलो अंदर चलते हैं। ने हमारा रिक्शा यहाँ पे पार्क किया है और यहाँ से जो झाड़ गिरने गिरा हुआ है ना, तो यहाँ से सीधा जाएंगे तो revdanda fort मतलब revdanda किला लगेगा। तो चलो चलते हैं revdanda किले की तरफ। दोस्तों फाइनली revdanda किले पे हम लोग पहुँच चुके हैं। मेरे पीछे आपको किला दिख रहा होगा, ये साइड में किला है और पूरे चारों तरफ से नारियल के पेड़ से घिरा हुआ। तो आगे चलते किला एक्सप्लोर करते हैं, आपको दिखाता हूँ मैं। चलो आगे चल के दिखाता हूँ। देख सकते हो आप मेरे पीछे revdanda किला और ये उसके आसपास की खुली जगह और बहुत कुछ होगा यहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए। वो देखो फिसल गया, एक नंबर सीन मिला है, रुको दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे कितनी सारी तोहफे रखे हुए हैं, बहुत पुराने ज़माने की तोहफे ये युद्ध में इस्तेमाल होती हुई थी। तो कितने बड़े बड़े तोहफे है यहाँ पे और एग्जैक्ट किले के सामने रखे हुए। चलो किले के अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या क्या देखने को मिलता है। ये देखो यहाँ पे सब इसका लिखा हुआ है कब बनाया था, तो इसका आप वीडियो स्टॉप करके पढ़ लीजिए। एंटर तो हो गए और ये देखो ऊपर का सीन, बहुत मस्त प्लेस है यहाँ पे। और अंदर अंदर तो क्या ही बोलूँ मैं आपको, बीच से तो बेहतर जगह है ये। देखो ऊपर तलक चार से पाँच मंजिले के एक बिल्डिंग के आसपास है इसकी ऊंचाई। इसके ऊपर कहाँ से जाने का? ये चार पांच मंजिल के मतलब जो इमारत होती है ना बिल्डिंग, उससे ऊंची है। तो यहाँ पे और एक अंदर यहाँ पे मतलब किले के दूर दूर तलक वाले अवशेष है। हम लोग अभी वहाँ पे जा रहे हैं। तो समुंदर भी पास में ही, एकदम समुंदर के कॉर्नर पे बना हुआ है ये। आहा नज़ारा किले का। और एक यहाँ पे अवशेष है, ऊपर चढ़ने को मिला तो दिखाता हूँ आपको, ऊपर से व्यू दिखाऊंगा मैं आपको। आगे किले के एकदम नीचे वाली बाजू, समुंदर को जो है किले के एकदम समुंदर वाली बाजू में, और मेरे पीछे आप देख सकते हो बहुत लंबा फैला हुआ किला है। और फिसलते फिसलते गिरते गिरते बच गया। और ये साइड में भी बहुत दूर तक फैला हुआ ये किले की दीवार है। नज़ारा देखो आप, क्या बोलूँ। एक एक तरफ revdanda किला, पीछे तरफ फोकस फोकस फोकस, पीछे भी कुछ तो है टापू के जैसा है। देखो कितनी प्यारी जगह ये, मतलब क्या बोलूँ। दोस्तों revdanda किला एक्सप्लोर करके हो गया हमारा। तो अभी पता नहीं हम लोग कहाँ जाएंगे, सिर्फ घूमने के लिए आए, घूमेंगे, देखते हैं आगे क्या क्या एक्सप्लोर करने को मिलता है। तो उतना वो अलग vlog बनाऊंगा उसका। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों revdanda किले का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ दोस्तों ये वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताना कि आपको vlog कैसा लगा। ऐसे मस्त मस्त vlog मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तो आप मेरे वीडियो को देखना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वाले vlog में।